एक फरवरी को पेश किए गए मोदी सरकार के अंतरिम बजट में मालदीव को दी जाने वाली मदद में कटौती कर दी गई है। साल 2023 के बजट में सरकार ने maldives के लिए 400 करोड़ रुपए आवंटित किए थे, लेकिन बाद में ये मदद बढ़ाकर 770 करोड़ रुपए कर दी गई थी। लेकिन इस साल पेश किए गए अंतरिम बजट में ये मदद घटाकर 600 करोड़ रुपए कर दी गई है। इसका मतलब ये कि भारत की ओर से मालदीव को जारी की जाने वाली विकास सहायता राशि को 22 फीसदी घटा दिया गया है। भारत मालदीव में इंफ्रास्ट्रक्चर और विकास परियोजना में मदद करता रहा है, लेकिन मौजूदा राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू के सत्ता में आते ही मालदीव के भारत से रिश्ते बिगड़ने लगे। माना जाता है कि राष्ट्रपति मुइज्जू की पार्टी का झुकाव चीन की ओर रहा है। राष्ट्रपति चुनाव अभियान के दौरान उनकी पार्टी ने इंडिया आउट का नारा दिया था। इसके बाद पीएम मोदी के लक्षद्वीप जाने और फिर इसके बाद हुए विवाद से भारत और मालदीव के रिश्तों में आया तनाव और गहरा गया। इसी तनाव के बीच मुइज्जू ने चीन का दौरा किया था। वहां से लौटने के बाद उन्होंने कहा था, उनका देश छोटा है, लेकिन इससे किसी को इस पर धौंस जमाने का अधिकार नहीं मिल जाता। उनका इशारा भारत की ओर था। मालदीव में भारतीय सेना की मौजूदगी को लेकर दोनों देशों के बीच पहले ही विवाद चल रहा है। मुइज्जू ने सत्ता संभालते ही अपना पहला आदेश भारतीय सैनिकों की वापसी का दिया था। उन्होंने कहा था कि 15 मार्च तक भारतीय सैनिकों को वापस भेज दिया जाएगा। मालदीव शुक्रवार को भारत के साथ इस मुद्दे पर बातचीत के लिए दूसरी कोर ग्रुप की बैठक करने वाला है। इस समय सतहत्तर भारतीय सैनिक मालदीव में मौजूद हैं। यहाँ भारतीय सेना के दो हेलीकॉप्टर और एक विमान है, जिन्हें प्राकृतिक आपदा के दौरान लोगों की मदद पहुंचाने में कई बार इस्तेमाल किया गया है। लेकिन मालदीव की मुइज्जू सरकार इसे देश की संप्रभुता के लिए खतरा मानती है।